हाँ जी, चलिए आज अपन एक न्यू टॉपिक शुरू करने वाले हैं, RESIDENTIAL STATUS. RESIDENTIAL STATUS topic आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले अपन इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ये जानेंगे कि आखिर अपन इस चैप्टर को पढ़ते क्यों हैं, क्या रीजन है इस टॉपिक को बनाने का, उसके बारे में। अभी उस चीज के बारे में जानने के लिए ये जो व्यक्ति है ये है शाहरुख खान। अब ये जो व्यक्ति है शाहरुख खान, इसकी कुछ प्रॉब्लम से जो हमें सुननी है, इससे हमें पता चलेगा कि अपन इस चैप्टर को क्यों पढ़ रहे हैं। तो ये शाहरुख खान नाम का जो व्यक्ति है, इनको यूएसए से कॉल आता है। यूएसए से कॉल आया शाहरुख खान जी कि हमारे यहाँ पर एक फंक्शन हो रहा है, आप परफॉर्मेंस दोगे क्या? तो शाहरुख खान जी बोलते हैं बिल्कुल देंगे। तो शाहरुख खान जी बोलते हैं यस, परफॉर्मेंस देंगे। अब शाहरुख खान को बोला गया कि भाई आप यूएसए आओ, आप परफॉर्मेंस दो, बदले में आपको पैसे भी मिलेंगे। अभी जो डीलिंग हुई है वो एक लाख डॉलर की हुई है। एक लाख डॉलर शाहरुख खान को दिए जाएंगे अगर ये परफॉर्म करते हैं यूएसए में आकर के। अब इनकी डेट डिसाइड हो गई कि एक महीने बाद अपना जो है इवेंट होने वाला है यूएसए का कोई, उसके अंदर आपको गवर्नमेंट का इवेंट है, उसके अंदर आकर के आपको परफॉर्म करना है। तो शाहरुख खान यूएसए पहुंच जाते हैं जो बात हुई थी उस टाइम पर, और यूएसए पहुंचने के बाद में ये अपनी परफॉर्मेंस देते हैं। तो वहां पर नाच गाना होता है। शाहरुख खान ने भी झूमे जो पठान मेरी जान महफिल ही लुट जाए पे परफॉर्मेंस दी, परफॉर्म किया शाहरुख खान ने। परफॉर्म करने के बाद में लोग बड़े खुश हुए कि यार कोई व्यक्ति इंडिया से आकर के परफॉर्म कर रहा है हमारे यहाँ पर, और वहां पर भारतीय लोग भी आए हुए थे। तो शाहरुख खान की परफॉर्मेंस भी वहां पर हुई और दुनिया से अलग-अलग लोगों को बुलाया गया था। अब शाहरुख खान को परफॉर्मेंस देने के बाद में इसको बोला गया कि शाहरुख खान जी ये पकड़ो तुम्हारा नाइन्टी थाउजेंड डॉलर का पेमेंट।
नब्बे हजार डॉलर का पेमेंट पकड़ो, जबकि बात कितने की हुई थी? एक लाख डॉलर की। ये सुन के शाहरुख खान की आंखें भर आई। बोला पारो ये दस हजार डॉलर कम क्यों दिए हैं? ऐसा क्या कारण है कि भाई दस हजार डॉलर तुमने मेरे काट लिए? क्या मैंने कोई स्टेप खराब किया? तुम वापस कर दूंगा डांस, बताओ दो चार स्टेप करने में क्या जाता है, बट ये दस हजार डॉलर तो मत काटो। इस दस हजार डॉलर की मेरे लिए यहाँ पर बहुत वैल्यू है। बोला नहीं नहीं ये तो दस हजार डॉलर तो काटे ही जाएंगे। बोला ऐसे तो चीटिंग है, पहले एक लाख डॉलर की बात हुई थी अपनी, अब तुम नाइन्टी थाउजेंड डॉलर ही दे रहे हो, ये तो गलत बात कर रहे हो तुम। तो यहां पर शाहरुख खान को समझाया यूएसए वालों ने कि सर ये जो टैक्स हमने, ये जो पैसा हमने काटा ये टैक्स का पैसा है और इसे हम टीडीएस बोलते हैं, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो जैसे आपने सुना होगा देने वाला जब भी देता देता छप्पड़ फाड़ के, तो इनकम टैक्स में उल्टा है, देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के। तो अब पेमेंट करने वाला क्या करता है, टैक्स काट लेता है, और जब पेमेंट करने वाला ही टैक्स काट ले तो उसे क्या बोलते हैं, टीडीएस बोलते हैं। तो यहां पर यूएसए का लॉ है कि भाई कोई भी हमारे यहां पर आकर के परफॉर्म करेगा, पैसा कमाएगा, तो हम क्या करेंगे, उसका टेन परसेंट का टैक्स काट लेंगे, टीडीएस काट लेंगे। शाहरुख खान को बहुत देर तक बैठा करके समझाया, फिर वो समझा एटलीस्ट कि हाँ भाई ठीक है, दस हजार डॉलर इस बात के काटे, मेरा टैक्स है, टैक्स जमा होना चाहिए। बोले ये आपने टैक्स लिया कैसे? पहली बात मैं तो भारत का आदमी हूं, मैं यूएसए में आया, तुमने मुझे मुझसे टैक्स लिया कैसे, पहले तो ये बताओ, नहीं तो डॉन का इंतजार तो बारह मुल्कों की पुलिस कर रही है। बोले ये लेकर के भाग जाऊंगा पैसे, बता दो क्या हुआ क्या नहीं। बोला ऐसा नहीं है भाई, ये हमारी कंट्री का लॉ है। अब बोला लॉ तो है ठीक है, ये दस हजार डॉलर क्यों लिए मेरे से? बोला ये हमने लिए हैं सोर्स बेसिस पर, इस पर टैक्स क्यों लिया भाई, सोर्स बेसिस। बोला ये क्या होता है भाई? बोला सोर्स बेसिस मतलब कि आपकी इनकम को कमाने का सोर्स कहाँ है। जैसे आपकी इनकम को कमाने का सोर्स अभी क्या है, यूएसए। तो यूएसए में टैक्स क्यों लिया गया? तो क्योंकि आपकी इनकम को कमाने का सोर्स कहाँ है, यूएसए में। बोला आपके भारत में भी ऐसे होता है, हमारा यहाँ का आदमी जाएगा वो कमाएगा तो भारत वाले भी टैक्स लेते हैं, किस बेसिस पर, सोर्स बेसिस बोल करके। सोर्स बेसिस क्यों बोलते हैं? बोले इनकम को कमाने का सोर्स कहाँ है भाई, यहीं तो आ रहा है, तो इसको बोल करके टैक्स ले लेते हैं। बोला ठीक है कोई बात नहीं। अब शाहरुख खान वहां से निकलता है और इधर इंडिया पहुंच जाता है, वापस आ गया ये इंडिया।
अब शाहरुख खान इंडिया आया, स्वागत हो रहा है उसका, बोले यूएसए में परफॉर्मेंस करके आए हैं, भारत का नाम रोशन किया है। ऐसे बहुत ही कम लोग, स्टार लोग जाते हैं जो यूएसए तक परफॉर्म करके आए। तो शाहरुख खान आराम से खुश होकर के बाहर ऐसे हाथ हिलाते हुए निकल रहा है फैंस को। तो यहाँ पर ये एयरपोर्ट के बाहर निकल रहा है, ये एयरपोर्ट के बाहर निकल रहा है, रेड कारपेट पे स्वागत हो रहा है। और यहाँ पर तो चल रहा है अपना शाहरुख खान, और इधर के चारों तरफ लोग और चल रहे हैं। इतना सारा पैसा है तो ब्रीफ केस लेके चल रहे हैं, उठ नहीं रहा इतना पैसा। वहां से दस दस के नोट दिए थे तो पैसा उठ नहीं रहा है। अब इतने सारे तो चार लोग तो इसको लेने पड़े वहां से। तो अब ये चार लोग लेकर के पैसे भर करके ये आ रहा है और ये चार लोग चल रहे हैं साथ साथ में। अब ये बाहर आता है तो इसको दो लोग यहाँ और मिल जाते। ये दो लोग बोलते हैं शाहरुख खान जी, शाहरुख खान जी। बोलता हाँ हाँ। बोला ऑटोग्राफ चाहिए? बोला नहीं, आपसे बात करनी है। बोला बात क्यों करनी है? बोला हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से हैं, ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आए थे। बोले अच्छा हाँ बताओ क्या बात करनी है भाई तुमको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से। बोला हमने सुना है कि आपने वहां जाकर के एक लाख डॉलर कमाए। फिर से उसको वो बात याद आ गई, आंखें भर आई। बोले एक लाख डॉलर बोल के क्यों दिल दुखा रहे हो, दिए तो नाइन्टी थाउजेंड डॉलर ही है। बोले नहीं नहीं, हमारे हिसाब से तो इनकम तो एक लाख की थी ना, वो तो टैक्स के लिए होंगे उन्होंने। बोले हाँ आपको पता है? बोले ये बात हाँ। बोले हमका तो पता ही है, आपको नहीं पता है। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाले बोले कि आपने एक लाख डॉलर अर्न करे। बोला हाँ बिल्कुल करे भाई एक लाख डॉलर अर्न। बोले लाओ उस पर टैक्स दे दो। और बोले आप तो वैसे भी दस लाख से ज्यादा इनकम वाले ग्रुप में आते हो भारत की, तो तीस परसेंट का तो तुम क्या करो टैक्स दे दो, फिर सरचार्ज भी दे देना, फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस का तड़का भी लगा करके दे देना। शाहरुख खान छलक छलक के रोने लगा। बोला मैं नहीं खेल रहा। बोला वहां गया दस परसेंट का टैक्स वहां ले लिया, अब यहां आ रहा हूं फिर से यहां पर टैक्स ले रहे हो। बोले ये क्या मतलब है? बोले इससे बढ़िया तो मैं सलमान की तरह व्हील का ऐड कर लेता, उसमें मेरे को इससे ज्यादा रुपए मिल जाते। तो एक सर्फ का ऐड वॉशिंग पाउडर निरमा के ऐड में आ जाता, इससे ज्यादा तो पैसा उसमें मिल जाता। और यहाँ पर तुम उस पर टैक्स ले रहे हो फिर से, एक तो देश का नाम रोशन करके आए। बोले देखो उन्होंने तो ये बोल के टैक्स ले लिया कि हम कैसे टैक्स ले रहे हैं सोर्स बेसिस पर, कि तुमको इनकम कमाने का सोर्स यहाँ है, तुम क्यों टैक्स ले रहे हो भाई, मैंने इनकम कमाई वहां, टैक्स दिया वहां। ये सारी बातें जब शाहरुख खान बोल रहा था तो इस कन्वर्सेशन में इनकम टैक्स वालों को पता चल गया कि इसके पास में कॉमर्स नहीं थी और इसने CMA तो बिल्कुल भी नहीं किया था, वरना ये ऐसे सवाल नहीं पूछता, ऐसे फालतू के सवाल। बोला यार अब क्या करें, इसको समझाना मुश्किल हो रहा है, समझ ही नहीं रहा है शाहरुख खान। बोला एक काम करो तुम, इसके लिए एक बस मंगवाई गई और इसको बस में बैठा दिया गया। बोला तुम इधर बैठो, देखो हम भी इधर बैठे। बोला चलो हमारे साथ। बोला कहाँ चलना है? बोला दूर चलना है अभी जयपुर। जयपुर ले आए इसको। फिर कल मेरे को फोन करते हैं, बोले एक बच्चे का एडमिशन करवाना है। बोले क्या नाम है उनका? शाहरुख खान। बोले मजाक कर रहे हो क्या, शाहरुख खान क्यों? बोले बातें ऐसी करता है, कराना पड़ेगा इसका एडमिशन। बोले क्या हुआ? बोले इसको यही नहीं पता कि वो बोले वहां पे भी टैक्स ले लिया, यहाँ पे भी टैक्स ले लिया, ऐसे ऐसे पागलों जैसे सवाल पूछ रहा है, इसने कुछ भी नहीं पढ़ा तो इसको बेसिक तो पढ़ा दो कम से कम। बोला ठीक है। तो उसको लाए और कल यहीं छोड़ गए थे। एडमिशन कर लिया इसको, इसको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप दे दी, फीस भी नहीं ली। बेचारा पहले ही दुखी है, देखो इतने इतने टैक्स दे रहा है, और वैसे ही दुखी था तो उसको मैंने ले लिया, उधर पीछे बैठा रखा है, देखना मत पीछे है ना, दिखेगा नहीं। तो वहां जो पीछे बैठा है वो शाहरुख खान है। अब वो शाहरुख खान जो है ये जानने आया है कि भाई मुझसे वहां भी टैक्स ले रहे हैं, यहाँ भी टैक्स ले रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं भाई? बोले वहां टैक्स लिया सोर्स बेसिस पे, क्यों शाहरुख खान समझे? बोले हाँ। और बोले यहाँ किस बेसिस पे टैक्स लिया? बोला यहाँ रेसिडेंस बेसिस पे टैक्स ले लिया, रेसिडेंस बेसिस। बोला रेसिडेंस बेसिस मतलब? बोले आप भारत के रेसिडेंट हो, रहने वाले हो, इसलिए तुमसे टैक्स ले लिया रेसिडेंस बेसिस। बोला अच्छा वहां टैक्स ले रहे सोर्स बेसिस पे, यहाँ टैक्स ले रहे रेसिडेंस बेसिस पे। तो बोला कि दुनिया में टैक्स ही इन दो बेसिस पर लिया जाता है, एक तो सोर्स बेसिस, मतलब किसी व्यक्ति से टैक्स कब ले सकता है कोई कंट्री, या तो उस इनकम को कमाने का सोर्स कहाँ हो, उसी कंट्री। जैसे मान लो कोई फॉरेनर आए, ठीक है, जैसे मान लो कोई क्रिकेट खेलने आया, एक player Steve Smith, Steve Smith यहाँ पर क्रिकेट खेलने आया, उसने पैसे कमाए, तो क्या हम उससे टैक्स नहीं लेंगे? टैक्स लेंगे। क्यों लेंगे वो सर, वो तो रेजिडेंट नहीं है यहाँ का। लेकिन रेजिडेंट तो नहीं है, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर वो क्या है, सोर्स है इनकम का, सोर्स बेसिस पर टैक्स ले लेगा। और सर मान लो विराट कोहली अगर ऑस्ट्रेलिया खेलने गया, उसने वहां पर पैसे कमाए, तो क्या होगा? तो ऑस्ट्रेलिया वाला तो चलो वो अपना देखेंगे, हम भी टैक्स लेंगे क्या? बिल्कुल लेंगे। बोले हम क्यों लेंगे? रेसिडेंस बेसिस पे, क्योंकि वो यहाँ का क्या है, रेसिडेंट है। तो दुनिया में इन्हीं दो बेसिस पर टैक्स लिया जाता है, एक सोर्स बेसिस और एक रेसिडेंस बेसिस। अब सवाल ये है कि सर ये इससे यहाँ वहां पर तो सोर्स है, कमाई है इनकम उस बेसिस पे, ये रेसिडेंस बेसिस क्या होता है? हम बोल रहे हैं कि ये व्यक्ति रेसिडेंट है। कब कोई व्यक्ति किसी देश का रेसिडेंट बनता है? क्योंकि रेसिडेंट बनेगा तो टैक्स भी ले लेते हैं। क्या सिर्फ रेसिडेंट ही बनते हैं क्या? बोला ऐसा नहीं है, नॉन रेजिडेंट भी बन सकते हो, अलग अलग स्टेटस होते हैं, आप इनमें से कुछ भी बन सकते हो। बोला अच्छा ठीक है, ये बात भी समझ गए। तो बोला ये डिटेल में बताओ इस बात को। बोला इसीलिए तो ये चैप्टर पढ़ा रहा हूं मैं। कौन सा? RESIDENTIAL STATUS. RESIDENTIAL STATUS यही बताएगा कि किसी व्यक्ति का ये RESIDENTIAL STATUS कैसे निकाला जाता है, और किसी व्यक्ति का RESIDENTIAL STATUS निकलेगा तभी हम उस व्यक्ति की इनकम निकाल पाएंगे, टैक्स निकाल पाएंगे, ये सारे काम हम तभी कर पाएंगे। तो RESIDENTIAL STATUS चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं? ताकि हम किसी व्यक्ति का स्टेटस निकालना, जो नाम में है RESIDENTIAL STATUS निकालना सीख पाए, क्योंकि जब ये पता होता है तभी किसी व्यक्ति की इनकम निकल पाती है। तो RESIDENTIAL STATUS का देखो प्रोसीजर क्या होता है। अगर देखो अल्टीमेटली तो हमें क्या करना है, किसी भी व्यक्ति का टैक्स निकालना है और फिर जितना टैक्स आए उसको बता देना है, वो उतना टैक्स जमा करा देगा। ये हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है अगर आप देखें तो इनकम टैक्स के अंदर। अब दिक्कत क्या है देखो, डायरेक्ट टैक्स नहीं निकाल सकते तुम। सबसे पहले हमें किसी व्यक्ति का RESIDENTIAL STATUS निकालना होता है। जब RESIDENTIAL STATUS पता चलेगा उसके बाद ही हम क्या निकाल पाएंगे, टोटल इनकम निकाल पाएंगे। और जब टोटल इनकम पता चलेगी उसके बाद ही हम उसका टैक्स निकाल पाएंगे। तो ये सारी चीजें आपस में जुड़ी हुई है, पहले ये निकलेगा, फिर ये निकलेगा, फिर ये निकलेगा। तो अभी इसमें अपन पहली स्टेप हमारी रखने जा रहे हैं, वो है RESIDENTIAL STATUS. तो हमको पहुंचना कहां तक है, टैक्स तक। लेकिन टैक्स तक पहुंचने के लिए इनकम निकालनी, और इनकम निकालने के लिए क्या निकालना है, RESIDENTIAL STATUS निकालना है। तो इसलिए अपन इस चैप्टर को पढ़ते हैं। क्लियर है सभी को क्यों चैप्टर को पढ़ते हैं, क्या रीजन है, इस टॉपिक को सरकार ने क्यों बनाया, क्यों डाला, प्रोविजंस क्यों बनाए गए, वो सारी बातें यहाँ पर निकल करके आती है। अब अपन जो चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे RESIDENTIAL STATUS वाला चैप्टर, ये प्रोसीजर के साथ में। तो इस प्रोसीजर को हमको ध्यान रखना है। अब यहां पर एक कॉमन वर्ड आ जाता है सर कि सर एक रेसिडेंट आप बोल रहे हैं।
और एक हमने और वर्ड सुना है सिटीजन। ये एक ही तो बात होगी। रेसिडेंट सिटीजन क्या अलग अलग बात है या एक ही बात है? अलग अलग बात है भैया। रेसिडेंट अलग चीज है, सिटीजन अलग चीज है भाई। पहली बात, रेसिडेंट क्या होता है सर? रेसिडेंट तो हम सीखेंगे निकालना, इस इनकम टैक्स में निकालते हैं, और कहीं काम आता है? कहीं काम नहीं आता। रेसिडेंट, नॉन रेसिडेंट ये ओनली कि, किसके पर्पस के लिए निकाले जाते हैं? इनकम टैक्स के पर्पस के लिए, बाकी इनका ऐसे कोई काम नहीं। और सिटीजन, नॉन सिटीजन ये किसके लिए निकाले जाते हैं? किसके लिए निकाले जाते हैं? आपको फंडामेंटल राइट्स मिल पाए देश के। जैसे देखो अभी रिसेंटली अगर आप देखेंगे, ये देखो अक्षय कुमार ने अपने इंस्टाग्राम पर ये फोटो पोस्ट करी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गृह मंत्रालय। क्या है इस फोटो के अंदर? इंडिया के सिटीजन अब बने हैं ये, आज तक ये कनाडा के सिटीजन थे, तो कनेडियन सिटीजनशिप थी। अभी ये यहाँ पर क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन इसमें क्या लिखा है? Government of India, ministry of home affairs, और यहाँ पर सिटीजन में लिखा है इंडियन। पहले ये क्या थे? पहले ये कनेडियन सिटीजन थे। तो सिटीजनशिप लेने से क्या हुआ सर? क्या ये अभी तक टैक्स नहीं दे रहे थे क्या बताओ? सिटीजन नहीं थे फिर भी टैक्स तो दे ही रहे थे। वो कैसे दे रहे थे सर टैक्स? भाई टैक्स का और सिटीजनशिप का लेना देना ही नहीं होता। Citizenship is a different thing और resident is a different thing. ये सिटीजन नहीं होंगे लेकिन रेसिडेंट तो थे, बन सकता है। बोले सर कोई बाहर का आदमी है आउटसाइड इंडिया का, क्या वो भी रेसिडेंट बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। मतलब रेसिडेंट कोई भी बन सकता है अगर जो हम कंडीशन इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, अगर कोई भी व्यक्ति उन कंडीशंस को पूरा कर देता है तो वो भारत का रेसिडेंट बन सकता है। उसमें ऐसा कुछ नहीं है, उसमें कुछ डेज की कंडीशन है। जैसे अभी अपन देखेंगे कि कोई भी व्यक्ति प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा रुक लेता है, एक जनरल कंडीशन है भारत में, तो वो क्या बन जाता है? रेसिडेंट। 182 की एक नॉर्मल कंडीशन है, अभी और भी बहुत सारी कंडीशंस आएगी उसमें। तो रेसिडेंट बनने के लिए सिटीजन होना जरूरी नहीं है, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। अब दोनों का डिफरेंस देखते हैं कि सर दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है, क्या फर्क है, उसको भी जानना जरूरी है। तो इसी बात को अपन पढ़ने वाले हैं। चलिए ये तो आपने लिख ही लिया होगा।
अब हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं, चैप्टर का नाम आ गया RESIDENTIAL STATUS। सेक्शन 5 से लेकर सेक्शन 9 डील करेगा उसके साथ। सेक्शंस के बारे में मैं बता देता हूं, सबसे पहले अपने को कौन-कौन से पढ़ने हैं ये आपको नोट कर लेना है। एक हमें पढ़ना है इस चैप्टर में सेक्शन 5। 4 किसका था? चार्जिंग सेक्शन था। तो देखो सेक्शन 4 क्या बोलता है, इनकम कमाने पे टैक्स लगेगा। फिर 5 क्या बोलता है, पहले RESIDENTIAL STATUS तो निकालो, कैसे कैसे निकालना है वो सारा काम यहाँ पर देखेंगे 5 के अंदर कि अलग-अलग लोगों के लिए कैसे इनकम निकालनी है। सेक्शन 6 पढ़ना है RESIDENTIAL STATUS का, और सेक्शन 9 पढ़ना है डीम्ड इनकम का। ये तीन सेक्शन अपने को मेनली पढ़ने हैं। इसमें जो बड़ा सेक्शन है वो 6 है, बाकी 5 और 9 तो कंपेरेटिवली छोटे हैं, 6 है, क्योंकि 6 ही मेन, जो चैप्टर का नाम तो 6 से ही पड़ा है, RESIDENTIAL STATUS, तो सेक्शन 6 से ही इसका नाम पड़ा है RESIDENTIAL STATUS। और अभी अपन एक पहले बेसिक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, difference between citizenship and RESIDENTIAL STATUS। इसके बीच का डिफरेंस हमको देखना है। सर सिटीजनशिप और RESIDENTIAL STATUS के बीच में डिफरेंस क्या है, चलिए वो डिफरेंसेस देखते हैं।
First difference.
हाँ जी, ऑनलाइन सभी को ये सारी बातें क्लियर है, फटाफट से मुझे बताइएगा। गुड मॉर्निंग गर्विशा, लवप्रीत, बाकी सभी को भी गुड मॉर्निंग भाई। करीना जी कल तो आप यहाँ पाए गए थे। हाँ जी, चले आगे। तो यहाँ पर हमने एक बेसिक डिफरेंस जो हमारे माइंड में आता है, सिटीजनशिप और RESIDENTIAL STATUS, दोनों में फर्क होता है। 99% जगह दोनों का कोई रिलेशन नहीं है, पहले तो बिल्कुल ही नहीं था, अभी थोड़ा सा क्या कुछ अमेंडमेंट्स हुए हैं इसी चैप्टर में, उस वजह से थोड़ा सा जो है रिलेशन हुआ है, सेक्शन सिक्स वन ए ऐड हुआ है उसकी वजह से, अदरवाइज तो पहले कुछ भी इम्पैक्ट ही नहीं आता था, लेकिन अब थोड़ा बहुत आ सकता है। अब देखिए हम पहले कौन सा सेक्शन पढ़ेंगे इस चैप्टर में, पहले हम पढ़ने वाले हैं सेक्शन 6 को, और सेक्शन 6 हमें क्या बताएगा कि RESIDENTIAL STATUS किसी पर्सन का कैसे निकलता है ये बताएगा। तो उसी को अपन जानने वाले हैं कि RESIDENTIAL STATUS कैसे निकलेगा। तो उसको पढ़ने से पहले हमको ये जानना है कि हमें पढ़ना क्या-क्या है। अच्छा, RESIDENTIAL STATUS किसका निकालेंगे बताओ, किसका निकलेगा RESIDENTIAL STATUS? पर्सन का, क्योंकि हमने सेक्शन 4 में क्या पढ़ा था कि जो भी पर्सन इनकम कमाएगा उसे इनकम टैक्स देना होगा। तो सर इनकम कौन कमा सकता है? पर्सन। और तो RESIDENTIAL STATUS भी किसका निकालना जरूरी है? पर्सन का। तो हर एक पर्सन का RESIDENTIAL STATUS निकालना जरूरी होता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए कि RESIDENTIAL STATUS जो हमने 7 पर्सनैलिटीज पढ़ी थी, उन 7 की 7 का हमें यहाँ निकालना है जो पर्सन की डेफिनेशन में दी हुई। चलिए देखते हैं हमको सेक्शन 6 में क्या-क्या पढ़ना है।
तो ये वो सेक्शन सिक्स है जो हमें पढ़ना है। सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन भी यही है इस चैप्टर का, बाकी सेक्शन इसी पर डिपेंड है। RESIDENTIAL STATUS निकालना। अभी RESIDENTIAL STATUS के अंदर हमें टोटल चार सेक्शन पढ़ना, सिक्स के अंदर चार सब सेक्शन। अभी सिक्स वन है और आ गया। पहला सेक्शन है सेक्शन सिक्स सबसेक्शन वन, दूसरा सेक्शन होगा हमारा सेक्शन सिक्स सबसेक्शन टू, तीसरा सेक्शन है सेक्शन सिक्स सबसेक्शन थ्री और अगला सेक्शन है सबसेक्शन फोर। ये टोटल चार सबसेक्शन हम जो है सेक्शन सिक्स के अंदर पढ़ने वाले हैं। सबसेक्शन वन जो है वो बात करता है RESIDENTIAL STATUS of individual. Individual का RESIDENTIAL STATUS कैसे निकलेगा, इसके बारे में बात करता है। उसके बाद जो अगला सेक्शन है वो बात करता है RESIDENTIAL STATUS of HUF, firm, LLP, AOP, BOI. ये सबसेक्शन टू के अंदर दिया है इन सबका RESIDENTIAL STATUS.
उसके बाद में सबसेक्शन थ्री आता है। सबसेक्शन थ्री बात करता है रेसिडेंशियल स्टेटस ऑफ कंपनी के बारे में। Subsection four residential status of other persons. Other persons में कौन कौन आ गया? एक तो लोकल अथॉरिटी आ गई और एजेपी आ गई। और कल को पर्सन की डेफिनेशन में कोई नया नाम जुड़ता है तो उस पर भी सबसेक्शन फोर ही लगेगा। कल को कोई नई बिजनेस फॉर्म बना दी गवर्नमेंट ने तो उसके लिए भी सबसेक्शन फोर ही रहने वाला। तो ये अपने सारे चार सेक्शंस है जो हमको पढ़ने हैं रेजिडेंशियल स्टेटस निकालने में। ये जो तीन है ये बड़े छोटे हैं, टू और फोर तो सेम है, थ्री भी छोटा ही सेक्शन है, मेनली बड़ा सेक्शन है subsection one residential status of individual. तो अपन सबसे पहले अब ये देखने वाले हैं कि किसी इंडिविजुअल का रेसिडेंशियल स्टेटस कैसे निकाला जाता है। एक इंडिविजुअल का रेसिडेंशियल स्टेटस किस पर डिपेंड करता है, इस बात को जानते हैं। किसी एक इंडिविजुअल का रेसिडेंशियल स्टेटस डिपेंड करता है कि पिछले साल में, प्रीवियस ईयर में उस व्यक्ति ने भारत में, इंडिया में कितने दिन बिताए, मतलब प्रीवियस ईयर में कितने दिन स्पेंड करे, इस बात के ऊपर डिपेंड करेगा किसी भी इंडिविजुअल का रेसिडेंशियल स्टेटस। क्या है इसके अंदर, आइए देखते हैं। सेक्शन सिक्स सबसेक्शन वन में क्या पढ़ना है हमको, देखिए सेक्शन सिक्स सबसेक्शन वन में हम पढ़ने वाले हैं रेसिडेंशियल स्टेटस ऑफ इंडिविजुअल।
और किसी RESIDENTIAL STATUS इंडिविजुअल का जो है वो डिपेंड करता है period of stay in previous year in India. पिछले साल आप इंडिया में कितने दिन रुके इस पर डिपेंड करेगा आपका RESIDENTIAL STATUS। अब कोई इंडिविजुअल जो है या तो कोई इंडिविजुअल रेसिडेंट हो सकता है या वो बन सकता है नॉन रेसिडेंट। तो जब हम RESIDENTIAL STATUS निकालेंगे किसी भी इंडिविजुअल का, तो या तो वो रेसिडेंट बनेगा या फिर वो नॉन रेसिडेंट बनेगा। और कोई इंडिविजुअल रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट, इसके लिए हमें अप्लाई करनी होगी उसके ऊपर बेसिक कंडीशंस, जो कि under section 6 subsection 1 clause A and C में दी गई है। तो ये बेसिक कंडीशन अप्लाई करके हम पता कर लेंगे कि कोई व्यक्ति रेसिडेंट बन रहा है या नॉन रेसिडेंट बन रहा है कोई भी इंडिविजुअल। अब यदि कोई व्यक्ति रेसिडेंट बनता है तो उसमें फर्दर टू कैटेगरीज होने वाली। आप अगर यदि रेसिडेंट बन जाते हैं तो ये भी पूछा जाएगा भाई सामान्य रेसिडेंट हो या असामान्य, मतलब क्या ऑर्डिनरी हो या नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट हो, मतलब तुम बनते ही रहते हो रेसिडेंट या अभी बने हो बस नए नए। तो एक तो होता है जैसे अपन लोग है ऑर्डिनरी रेजिडेंट, हम तो हर साल ही बन जाते हैं भाई, तो अपन लोग क्या है ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। अब कोई व्यक्ति है वैसे तो रेजिडेंट नहीं बनता, बस पिछले साल बन गया, तो वो क्या हो गया नॉट ऑर्डिनरी। तो इसको डिटेल में पढ़ेंगे कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट क्या होता है और नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट क्या होता है। ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी निकालने के लिए हम रेफर करते हैं सेक्शन 6 सबसेक्शन 6 की एडिशनल कंडीशंस को।
एडिशनल कंडीशंस में हम ये जानेंगे कि कोई व्यक्ति अगर रेजिडेंट है तो वो ऑर्डिनरी वाला रेजिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरी वाला रेजिडेंट है। लेकिन ये ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी तभी निकालना है जब कोई व्यक्ति रेसिडेंट बना हो। नॉन रेजिडेंट में तो सीधी बात खत्म हो जाएगी, नॉन रेजिडेंट है। ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी आपको only and only in the case of resident ही निकालना होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है, कहीं नॉन रेजिडेंट है फिर ये चेक करो ऑर्डिनरी वाला या नॉट ऑर्डिनरी, निकलता ही नहीं है। ये ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी इसलिए निकालते हैं क्योंकि इनके लिए जो इनकम निकालने के तरीके अलग अलग है। ऑर्डिनरी लोगों के लिए अलग तरीका है, नॉट ऑर्डिनरी लोगों के लिए अलग तरीका है। इसीलिए रेसिडेंट में भी फर्दर बाइफर्केशन किया गया है कि तुम रेसिडेंट बन गए कोई बात नहीं, अब उसमें यह भी चेक किया जाएगा कि ऑर्डिनरी वाले बने हो या नॉट ऑर्डिनरी वाले बने। तो ये अपने को एक बेसिक कंडीशन पढ़नी है। बेसिक कंडीशन पढ़ के हमें क्या मिलेगा, हम ये निकालना सीखेंगे कि कब कोई इंडिविजुअल रेसिडेंट बनता है और कब कोई इंडिविजुअल नॉन रेजिडेंट बनता है। और जो सेक्शन सिक्स सबसेक्शन सिक्स की एडिशनल कंडीशंस है उनको पढ़ के हम अपन क्या सीखेंगे कि वो रेसिडेंट जो व्यक्ति बना है वो ऑर्डिनरी वाला रेजिडेंट है या फिर नॉट ऑर्डिनरी वाला रेजिडेंट है, ये सीखेंगे उसमें। हाँ जी, क्लियर है सभी को ये सारी बातें? हाँ जी, ऑनलाइन में फटाफट से बताइए, यहाँ तक की बात क्लियर हो गई सभी को और नोट कर लिया क्या? अभी तक अपन ने इस सेक्शन को पढ़ा भी नहीं है, अपन तो ये जान रहे हैं इसमें क्या पढ़ना है। अब अपने को बेसिक कंडीशन पढ़नी है।
तो अगर मैं बेसिक कंडीशन सिंपल सी बताऊं तो क्या है, पहली बेसिक कंडीशन में दो दो कंडीशंस है, दो में से एक भी पूरी कर देते हो तो तुम रेजिडेंट बन जाते हो। पहली बड़ी सिंपल है, अगर आपने प्रीवियस ईयर में पिछले साल 182 डेज या उससे ज्यादा इंडिया में स्पेंड कर लिए तो आप क्या बन जाते हो, रेजिडेंट बन जाते हो। प्रीवियस ईयर के अंदर कितने डेज, 182 डेज या उससे ज्यादा डेज स्पेंड कर लिए, लगभग आधे साल या उससे ज्यादा, तो आपको क्या मान लिया जाता है, रेजिडेंट मान लिया जाता है। अदरवाइज आपको क्या माना जाता है, नॉन रेजिडेंट माना जाता है। लेकिन होता क्या है कि यहाँ पर एक ही कंडीशन नहीं है, एक और कंडीशन है जो हम पढ़ेंगे और जानेंगे कि भाई एक 60 प्लस 365 की और कंडीशन है, वो हम साथ में ही समझ सकते हैं क्या होगी। वो सब अपन नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करने वाले हैं। आज अपन ने ये देखा कि ये चैप्टर क्यों पढ़ेंगे और क्या पढ़ेंगे। अब अपन नेक्स्ट क्लास से सेक्शन 6 को स्टार्ट करेंगे और पढ़ना चालू करेंगे उसको, पहले सेक्शन की बेसिक कंडीशंस को कि रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट कैसे निकालते हैं और ऑर्डिनरी not ordinary कैसे निकालते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में इससे आगे।